नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Kuchaman online classes पर। दोस्तों, हम देख रहे थे शिक्षा मनोविज्ञान के टॉपिक के अनुसार क्वेश्चन आंसर। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा अभिवृत्ति। इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, और वो क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाले हैं जो गत दस वर्षों के अंदर एग्जामों के अंदर आए हुए हैं। क्योंकि दोस्तों अभिवृत्ति टॉपिक छोटा सा टॉपिक है, इससे क्वेश्चन है वो रिपीट होते हैं। मात्र 25 क्वेश्चन आपको इस वीडियो के अंदर मिलेंगे जो एग्जामों के अंदर रिपीट होते रहते हैं और यही क्वेश्चन एग्जामों में पूछे जाते हैं। इसलिए आप अंत तक मेरे साथ बने रहें और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मित्रों चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के अंदर ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लें। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन मैं आपकी स्क्रीन पे लेकर आता हूं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, देखिए और अपना आंसर अंत के अंदर बताइए कि आपने 25 में से कितने क्वेश्चन सही यहां पे किए हैं। दोस्तों एक एक क्वेश्चन को वन लाइनर बनाकर अपनी नोटबुक में नोट करते जाइए, क्योंकि एग्जाम के समय आप वीडियो नहीं देख पाओगे, लेकिन अगर वन लाइनर बनाकर आपके पास लिखे हुए हैं तो इनका आप एक बार रिवीजन कर सकते हो, जिससे एग्जाम में आपको बहुत ही फायदा मिलेगा। दोस्तों पहला क्वेश्चन है हमारा, अपने अनुभवों के आधार पर समाज के विभिन्न व्यक्तियों, संस्थाओं तथा परिस्थितियों की ओर धारणा विकसित करना कहलाता है। अंतःक्रिया, अभिवृत्तियां, समाजीकरण या अभिरुचि। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। मात्र आपको इस वीडियो के अंदर 25 क्वेश्चन मिलेंगे जो गत 10 वर्षों के अंदर बार-बार पूछे गए हैं। विश्वास बनाए रखिए और हर एक वीडियो देखते जाइए दोस्तों। हर एक जो टॉपिक है आपका, उससे आए हुए गत 10 सालों के अंदर जो आए हुए क्वेश्चन है वो आपको मैं यहां पर पूरे के पूरे कंप्लीट करवा दूंगा। बस आपका काम इतना है कि जो भी वीडियो आए उसको आगे अधिक से अधिक शेयर करते जाइए। अधिक से अधिक सभी मित्र एक बार इस वीडियो को शेयर कर दें। तो दोस्तों यहां पर आपका ऑप्शन नंबर 2 है वो सही रहेगा। अपने अनुभवों के आधार पर समाज के विभिन्न व्यक्तियों, संस्थाओं और परिस्थितियों की धारणा विकसित करना ही अभिवृत्ति कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक संज्ञान का प्रमुख पहलू नहीं है। अभिवृत्ति, गुण, गुणारोपण, छवि निर्माण, इनमें से कोई नहीं। पूछा क्या है दोस्तों कि सामाजिक संज्ञान का प्रमुख पहलू नहीं है, तो डी ऑप्शन, 4 नंबर ऑप्शन, इनमें से कोई नहीं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
व्यक्ति का सामाजिक संज्ञान होता है एक जटिल प्रक्रम, बहुआयामी प्रक्रम, एक और दो दोनों, एक और दो दोनों ही नहीं। जो व्यक्ति का सामाजिक संज्ञान होता है वो जटिल प्रक्रम भी होता है और बहुआयामी प्रक्रम भी होता है। सही आंसर रहेगा मित्रों तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे एक व दो दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। समाज के अन्य व्यक्तियों के गुणों तथा विशेषताओं का अनुमान लगाना कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? समाज के जो अन्य व्यक्ति है उनके जो गुण है, जो उनकी विशेषताएं हैं, उनका जो अनुमान लगाया जाता है उसको क्या कहते हैं? अभिवर्ती, गुणारोपण, छवि निर्माण, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन तीन आपका सही रहेगा। क्या कहते हैं इनको? छवि निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अभिवर्ती की प्रमुख विमाएं हैं कौन सी है? संज्ञान, भाव, व्यवहार प्रवृत्ति या उपरोक्त सभी। पूछा क्या है? अभिवर्ती की प्रमुख विमाएं संज्ञान भी है, भाव भी है और व्यवहार प्रवृत्ति भी है दोस्तों। चार नंबर ऑप्शन उपरोक्त सभी आपका क्या रहेगा यहां पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अभिवर्तियों के अधिगम की प्रमुख प्रक्रिया कौन सी है? अभिवर्तियों के अधिगम की प्रमुख प्रक्रिया कौन सी है? पुरस्कार एवं दंड, साहचर्य, प्रतिरूपण या उपरोक्त सभी। तो अभिवर्तियों के अधिगम की जो प्रक्रिया है उसमें पुरस्कार और दंड भी है, साहचर्य भी है और प्रतिरूपण भी है। उपरोक्त सभी चार नंबर ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहां पे? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अभिवर्तियों के अधिगम की प्रमुख प्रक्रिया नहीं है। प्रक्रिया कौन सी नहीं है? प्रमुख प्रक्रिया की बात हो रही है, कौन सी नहीं है इनमें से? अनुनयात्मक संचार, अभिवर्ती परिवर्तन, प्रतिरूपण, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर रहेगा इनमें से कोई नहीं। ये सभी है जो अभिवर्तियों के अधिगम की प्रमुख प्रक्रियाएं है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, अनुन्य सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? हावलैंड व साथी ने, बेरन तथा बर्न ने, लियोन फेस्टिंजर ने या फेल्डमैन ने? अनुन्य सिद्धांत, अनुन्य सिद्धांत का जो प्रतिपादन है वो किया था दोस्तों हावलैंड व साथी ने। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक लड़के द्वारा अपने बड़े भाई के व्यवहार का प्रेक्षण कर सामाजिक अधिगम द्वारा पढ़ाई के लिए सकारात्मक अभिवृत्ति विकसित कर लेना कहलाता है।
अभिवर्ती परिवर्तन, प्रतिरूपण, अभिवर्ती निर्माण या साहचर्य। क्वेश्चन को समझिए दोस्तों। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक लड़का है जो अपने बड़े भाई के व्यवहार का क्या करता है, प्रेक्षण करता है और सामाजिक अधिगम द्वारा पढ़ाई के लिए सकारात्मक अभिवृत्ति विकसित करता है, तो इसको प्रतिरूपण कहते हैं दोस्तों। दो नंबर ऑप्शन आपका क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अनुनयात्मक संचार अभिवृत्ति परिवर्तन तभी सफल होता है जब, ऑप्शन देखिए दो यहां पे आपको कथन दिए गए हैं। प्रतिक्रिया व्यक्ति के मत को संशयात्मक बनाती है, प्रतिक्रिया उस प्रश्न का उत्तर प्रस्तुत करती है। तो यहां पर आपका कौन सा है जो सही है दोस्तों? दोनों ही सही है दोस्तों, एक और दो दोनों ही सही है। तीन नंबर ऑप्शन एक व दो दोनों सही रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अनुयन अनुनयात्मक संचार के पक्ष कितने होते हैं? दो, तीन, चार या पांच। अनुनयात्मक जो संचार है इसके चार पक्ष होते हैं दोस्तों। कितने होते हैं? चार पक्ष। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अभिवृत्ति का प्रमुख कारक नहीं है। अभिवृत्ति का प्रमुख कारक कौन सा नहीं है दोस्तों इनमें से? संचारकर्ता की शक्ति, ये तो कारक है संचार शक्ति, जो संचार करता है उसकी शक्ति। दूसरा है संचारकर्ता द्वारा श्रोता को पुरस्कृत व दंडित करने की सीमा, यह भी कारक है। संचारकर्ता कर्ता को श्रोता के विश्वास के अनुपालन में अवज्ञा की जानकारी, यह भी प्रमुख कारक है। तो दोस्तों तीनों कारक है, कौन सा नहीं है? तो चार नंबर ऑप्शन इनमें से कोई नहीं सही रहेगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। संज्ञानात्मक विसंदिता का सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? जो संज्ञानात्मक है विसंदिता का जो सिद्धांत है इसके प्रतिपादक कौन है दोस्तों? हावलैंड व साथी, बेरन तथा बर्न, लियोन फेस्टिंजर या फेल्डमैन। सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर तीन आपका, लियोन फेस्टी फेस्टिंजर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। छवि निर्माण का पक्ष नहीं है, अनुक्रिया, संगठन, चयन या अनुमान। छवि निर्माण का पक्ष नहीं है, कौन सा नहीं है दोस्तों? अनुक्रिया। ऑप्शन ए आपका क्या रहेगा यहां पे सही रहेगा, ये छवि निर्माण का पक्ष नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से व्यवहार का प्रकार नहीं है, इनमें से व्यवहार का प्रकार कौन सा नहीं है? प्रसामाजिक, सामाजिक विरोधी, तटस्थ, तटस्थ या उपरोक्त में से कोई नहीं।
पूछा क्या है कि व्यवहार का प्रकार कौन सा नहीं है? तो ये सभी है जो व्यवहार के प्रकार हैं। चार नंबर ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सबसे उत्तम व्यवहार है कौन सा है? तटस्थ तटस्थ है, प्रसामाजिक है, समाज विरोधी है या उपरोक्त सभी है? उत्तम व्यवहार किसको माना गया है दोस्तों? प्रसामाजिक को। ऑप्शन दो आपका क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सामाजिक व्यवहार का उदाहरण है रक्तदान करना, निःशक्त जन की मदद करना, समाज विरोधी संस्था की स्थापना करना, निर्धन या मेधावी छात्रों की शिक्षा के लिए छात्रवृत्ति की छात्रवृत्ति की व्यवस्था करना। बात यहां पर किसकी हो रही है कि सामाजिक व्यवहार का उदाहरण है, कौन सा उदाहरण है दोस्तों? तो यहां पर सभी सामाजिक व्यवहार के उदाहरण है। रक्तदान करना भी सामाजिक व्यवहार का उदाहरण है, निःशक्त की जो निःशक्त जन है उसकी मदद करना भी सामाजिक व्यवहार का उदाहरण है, निर्धन या मेधावी छात्रों की शिक्षा के लिए छात्रवृत्ति की व्यवस्था करना यह भी सामाजिक व्यवहार का उदाहरण है। तो आपका यहाँ पे एक, दो और चार नंबर ऑप्शन क्या रहेगा? सही रहेगा। लेकिन दोस्तों इस क्वेश्चन में पूछा क्या गया है कि सामाजिक व्यवहार का उदाहरण कौन सा नहीं है। यहां पर नहीं है, हट चुका है, तो आपको बताना है कौन सा उदाहरण नहीं है। कौन सा नहीं है? समाज विरोधी संस्था की स्थापना करना दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अभिवृत्ति की वह विमाएं जो परस्पर एक दूसरे से संबंध रखती है, ये कितने प्रकार की होती है? अभिवृत्ति की विमाएं एक दूसरे से संबंध रखती है, कितने प्रकार की होती है? अभिवृत्ति की विमाओं की बात हो रही है जो एक दूसरे के साथ क्या रखती है? संबंध रखती है। वह कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की। सही ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अभिवृत्तियों का निर्माण होता है साहचर्य द्वारा, पुरस्कार व दंड द्वारा, प्रतिरूपण द्वारा, उपरोक्त सभी के द्वारा। ये क्वेश्चन हमने पहले ही देख लिया है, तो the option आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अनुनय सिद्धांत का प्रतिपादन किया। दोस्तों ये रिपीट नहीं हो रहे, जो एग्जाम में जिस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया है उसी प्रकार से मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं। तो अनुनय सिद्धांत है, इसका प्रतिपादन हाउलैंड व साथी ने किया था, तो ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अनुनयात्मक संचार के प्रमुख पक्ष हैं संचार स्रोत व संदेश, लक्षित व्यक्ति व संचार का माध्यम, ए व ब दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। अनुनयात्मक जो संचार है इसके प्रमुख पक्ष दोनों ही है दोस्तों, संचार स्रोत व संदेश, लक्षित व्यक्ति व संचार का माध्यम। सही ऑप्शन ए व ब दोनों सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पूर्वाग्रह एक प्रकार की है, अभिवृत्ति है।
भाव है, विचार है, व्यवहार है। अभी जो पूर्वाग्रह है वो क्या है? एक अभिवृत्ति है। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पूर्वाग्रह में कौन कौन से संगठक पाए जाते हैं? संज्ञानात्मक संगठक, भावात्मक संगठक, व्यवहारात्मक संगठक, उपरोक्त सभी। जो पूर्वाग्रह है उसके अंदर संज्ञानात्मक, भावात्मक और व्यवहारात्मक जो संगठक है ये तीनों पाए जाते हैं। The option उपरोक्त सभी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पूर्वाग्रह की कौन सी अभिव्यक्ति विभेद कहलाती है? समझिए, पूर्वाग्रह की कौन सी अभिव्यक्ति है जो विभेद कहलाती है दोस्तों? संज्ञानात्मक, व्यवहारात्मक, भावात्मक या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों व्यवहारात्मक अभिव्यक्ति है वो क्या कहलाती है? विभेद कहलाती है। और चलते हैं दोस्तों अंतिम क्वेश्चन की ओर। किसी समूह के सदस्य के बारे में विश्वासों का एक ऐसा संग्रह जिसमें विवेकी आधार की कमी होती है, रूढ़ि युक्ति कहलाता है। उक्त परिभाषा किसने दी थी? बेरन ने। सही ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगर दोस्तों इन 25 क्वेश्चन में से किसी भी क्वेश्चन में आपको संशय है तो कमेंट जरूर करें। कैसे लगे ये क्वेश्चन साथ में ये भी जरूर बताएं। वीडियो को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो आप सभी से अनुरोध है वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।